Hello friends, Takshashila law academy Aliganj Lucknow आपका हार्दिक स्वागत करती है। आज का हमारा टॉपिक है हिंदू सोशल रिलीजियस मूवमेंट्स। ये आधुनिक भारत के वो मूवमेंट्स हैं जो इम्पॉर्टेंट है सभी एग्ज़ाम्स के लिए, चाहे वो आगामी bihar pcs-j का एग्ज़ाम हो, बिहार एपीओ हो, या यूपी पीसीएसजे के जो एग्ज़ाम होंगे अगले साल, या बाकी सभी एग्ज़ाम्स में, even Bihar PSC, UP PSC, Uttarakhand PSC, तो सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है। पर अभी हमारा फोकस है करंट जो 6 नवंबर को हमारा bihar pcs-j का एग्ज़ाम होने वाला है। तो आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो कृपया बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि अगर आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो सब्सक्राइब करने के बाद भी हमारे चैनल के जो वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको नहीं पहुंचेंगे और आप इम्पॉर्टेंट वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो मिस कर सकते हैं और हो सकता है कि आपका 1 या 2 या 3 या 4 या 10 मार्क्स का नुकसान हो जाए एग्ज़ाम में। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला जो मूवमेंट है वो कलकत्ता में राजा राममोहन राय। राजा राममोहन राय जो साहब हैं वो हमारी जो इंडियन हिस्ट्री है उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण समाज सुधारक हैं। आत्मीय सभा इन्होंने एस्टेब्लिश की 1815 में, और ये किस लिए की? To hit evils of Hindu religion and spread the monotheism. तो इन्होंने जो हिंदुओं के जो इविल्स हैं उनको, और स्पेशली सती प्रथा के ऊपर इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया था। तो राजा राममोहन राय। इसके बाद इन्होंने एक और समाज की स्थापना की, वो थी ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने की 1828 में। आत्मीय सभा की स्थापना की 1815 में और ब्रह्म समाज की स्थापना की 1828 में। अच्छा, आपको एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? अगर आपको पता है तो आप बताइए कमेंट सेक्शन में, इम्पॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि राजा राममोहन राय राजा नहीं थे, उनको उपाधि दी गई थी। और ये मैं आपको एक हिंट देना चाहता हूँ कि 1857 में उस व्यक्ति के नेतृत्व में 1857 की क्रांति को लड़ा गया क्रांतिकारियों के द्वारा। तो ये एक हिंट है, तो आप देखिएगा कि किसने राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि दी। चलिए, ब्रह्म सभा, ब्रह्म सभा की स्थापना की राधाकांत देव साहब ने 1829 में। और सभी लोगों का जो मोटिव था, वो सभी का जो मोटिव था वो था हिंदुओं के जो एविल्स हैं, जो इविल हैं, उनको समूल नष्ट करना, क्योंकि उस टाइम पे जो हिंदुओं के अंदर जो कुरीतियाँ बहुत ज़्यादा आ गई थी, बहुत ज़्यादा कुरीति थी, तो उन सबको समाप्त करने के लिए ब्रह्म सभा की स्थापना, धर्म सभा सॉरी धर्म सभा की स्थापना की हमारे राधाकांत देव ने। इसके बाद तत्वबोधिनी सभा, तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ टैगोर, और ये किससे रिलेटेड हैं ये आप बताइए कमेंट सेक्शन में। और इनका रिलेशन एक प्रसिद्ध नोबेल प्राइज़ पुरस्कार विजेता हमारे देश के फर्स्ट नोबेल प्राइज़ जिनको मिला उनके साथ में है, तो बताइएगा कि तत्वबोधिनी सभा के जो संस्थापक देवनाथ देवेंद्र नाथ टैगोर साहब हैं वो हमारे देश के जो फर्स्ट नोबेल प्राइज़ पुरस्कार विजेता हैं उनसे कैसे रिलेटेड है। 1839 में इनको इन्होंने ये स्थापना की है तत्वबोधिनी सभा की। इसके बाद परमहंस मंडली, ये बम्बई में, और ये कास्ट की बाउंड्रीज़ को समाप्त करने के लिए, छुआछूत और कास्ट जो है उसकी जो बाउंड्रीज़ हैं उनको एंड करने के लिए परमहंस मंडली। इसके बाद राधा स्वामी सत्संग, आप इसको आजकल राधा स्वामी सत्संग व्यास के नाम से, ऐसा कोई ज़िला ऑलमोस्ट जितने भी हमारे कस्बे हैं सब में ये आप देख सकते हैं। तो ये स्थापना की आगरा के, आगरा में तुलसी राम ने, और ये 1861 में स्थापना हुई थी। और इनकी स्थापना भी इसीलिए थी कि आपस में देश में भाईचारा बढ़ाया जा सके। इंडियन ब्रह्मो समाज, इंडियन ब्रह्म समाज की स्थापना की केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन भी इन्होंने विधवा विवाह वगैरह के ऊपर काफ़ी काम किया और ये राजा राममोहन राय के समकालीन थे और ये भी काफ़ी प्रभावी समाज सेवक थे। और सोशल रिफॉर्म्स के लिए इन्होंने रिवॉल्यूशनरी काम किया। और सभी समाज सुधारक आप जानते हैं कि इन्हीं के प्रयासों का जो नतीजा है वो हम आज देख रहे हैं कि हमारे समाज में जो कुरीतियाँ हैं वो ऑलमोस्ट कम हो गई हैं। इसके बाद प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज की स्थापना की आत्मराम, आत्माराम साहब ने, डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग अठारह सौ सड़सठ। और वही हिंदू रिलीजन और उसके जो कस्टम्स हैं उनमें रिफॉर्म लाना, क्योंकि कस्टम इतने ज़्यादा बढ़ गए थे। कस्टम का मतलब होता है कि हमारे जो, जो आप एक होता है ना कस्ट, जो कस्टम्स हैं वो इतने ज़्यादा बढ़ गए थे कि it was very difficult for us to overcome that customs. कुरीतियाँ, और जो जिस, जो जैसा था, मतलब उसको इस तरह से कर दिया गया था कि जैसे एक कुरीति फैली हुई थी कि अगर हिंदू अगर उसमें जाएंगे, अगर शिप के थ्रू इंग्लैंड जाएंगे तो उनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। तो इस इस टाइप के अजीब अजीब टाइप की कुरीतियाँ फैली हुई थी, तो उन सब के विरुद्ध ये सारे समाजों की स्थापना हुई। फिर है थियोसोफिकल सोसाइटी, इसकी स्थापना हुई न्यूयॉर्क में और इसका भी उद्देश्य जो था वो एंशियंट रिलीजन को स्प्रेड करना, क्योंकि बीच में हुआ क्या कि जो हमारा जो मूल ज्ञान था उसको भारतवासी पूर्णतः भूल गए और कुरीतियाँ और मतलब एक तरह से जिसकी लाठी उसकी भैंस उस टाइप के धर्म को फॉलो करने लगे। तो उन सब चीज़ों के लिए ये सारे समाज किए गए। थियोसोफिकल सोसाइटी अट्ठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई। फिर जनरल ब्रह्म समाज कलकत्ता, आनंद मोहन बोस और शिवनाथ शास्त्री अट्ठारह सौ अठहत्तर, इसका भी उद्देश्य सोशल रिफॉर्म। फिर है डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी, ये पूना में स्थापित हुई, मिस्टर जी जी अगरकर ने स्थापित किया इसको अट्ठारह सौ चौरासी में और उद्देश्य वही reform in education, grow of feelings of patriotism. Actually जो ये सब समाज थे, स्टार्टिंग तो इनकी सबकी हुई थी कुरीतियों को मिटाने के लिए, पर साथ में इनका एक उद्देश्य और भी था कि आपस में जो एकता, जो अनेकता थी, मतलब जो आपस में फूट था, कास्टिज्म था, उसकी वजह से जो हम लोगों के बीच में जो एक फूट पड़ी हुई थी उसको हटा के आपस में एक दूसरे के लिए ब्रदरहुड की फीलिंग लाई जाए और उसके थ्रू पेट्रियोटिज्म का बढ़ावा दिया जाए। Indian National Social Conference Mumbai, M G Ranade, और इन्होंने स्थापना की इसकी अठारह सतासी। Efforts in the direction of condition of women, womens की कंडीशन बहुत ख़राब थी, तो उनके उत्थान के लिए एम जी रानाडे ने मुंबई में इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की। देव समाज, देव समाज की स्थापना हुई लाहौर में शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा, और ये जो थी वर्शिप ऑफ फॉलोअर्स गुरु, इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी में हुई। रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण मिशन आपको पता है स्वामी विवेकानंद द्वारा स्थापित किया गया अठारह सौ सत्तानवे। वेल्लोर मठ अभी भी बहुत प्रसिद्ध है, अभी थोड़े दिन पहले मोदी जी भी गए थे वेल्लोर मठ में, और इसकी भी स्थापना का उद्देश्य वही था, grow of feeling of humanity at international level. जो ह्यूमैनिटी की जो, जो हमारे यहाँ वसुधैव कुटुंबकम की जो भावना है उसका पूरे वर्ल्ड में प्रचार करना, क्योंकि जो हमारा सनातन धर्म है जो वही सबसे पहले कहता है कि वसुधैव कुटुंबकम, कि पूरा जो विश्व है वही पूरा का पूरा कुटुंब के समान है। तो उसकी जो फीलिंग है उसको पूरे वर्ल्ड में फैला फैलाने के लिए स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। फिर servant of India Mumbai, Gopal Krishna Gokhale, राजनीतिक गुरु ऑफ महात्मा गांधी, 1905। और ये स्थापना की गई मदरलैंड की सर्विस के लिए भारतीयों को तैयार करने के लिए। <clears throat> पूना सेवा सदन पूना में, जैसे कि नाम से विदित है, और गोपाल कृष्ण गोखले ने अभी ऊपर जो था इसको 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की। फिर पूना सेवा सदन, पूना सेवा सदन जी के देवधर और रामाबाई रानाडे, इन्होंने 1909 में महिलाओं के उत्थान के लिए। Social service league nineteen nine, 1911 Mumbai, M M Joshi, और स्थापना वही थी for human made a convenient and useful atmosphere, वातावरण को सुधारने के लिए ह्यूमंस के लिए। फिर सेवा कमेटी इलाहाबाद, इसकी स्थापना हुई 1914 में, social service during natural disaster and encourage for education, education को बढ़ावा देने के लिए और नेचुरल डिजास्टर में सोशल सर्विस के लिए। Seva committee, boy scout association, Shri Ram Vajpayee, और इसकी स्थापना हुई Mumbai, encourage nationality in Indian boy scout movement. जो स्काउट मूवमेंट था, काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा, स्काउट पहले काफ़ी ज़्यादा प्रचलन में था, तो इंडिया के जो बॉय स्काउट मूवमेंट था उसमें नेशनलिटी को बढ़ावा देने के लिए। Women's Indians association 1923 Madras, by its efforts in 1924 All India Women's Conference started. तो इनका जो योगदान है वो कम नहीं है, इनके ही एफर्ट की वजह से ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस 1924 में स्टार्ट हुई। फिर राधा स्वामी, ये है रहनुमाई मौजदे <clears throat> मौजदेन मौजदिया स्नन सभा, ये थोड़ा टिपिकल है, ये पारसी एसोसिएशन थी जो दादा भाई नौरोजी और एस एस बंगाली ने स्टार्ट की 1851 में। और इनका कार्य क्या था कि important work in direction of reform the condition of Parsian women. Women जो पर्सियंस वुमेन हैं, जो पारसी महिलाएँ हैं, उनकी जो स्थिति है उसके उद्धार के लिए इन लोगों ने ये स्थापित की 1851 में।
और दादा जी, दादा भाई नौरोजी से रिलेटेड एक बहुत ही फेमस थिंग है, आप बताइएगा। जैसे हमारे जो गांधी जी हैं उनको फादर ऑफ नेशन कहा जाता है, ऐसे ही दादा भाई नौरोजी को भी कुछ कहा जाता है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो आज हम अपना वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप अपना प्यार इसी प्रकार से हमें देते रहें। धन्यवाद।